संपत्ति कर बकायेदारों को महानगर पालिका ने बड़ी राहत दी है। अब बकाया संपत्ति कर पर लगने वाली शासकी को माफ करने का निर्णय लिया गया है। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने इसके लिए अभय योजना 2020 लागू करने का निर्णय लिया है। जिनका संपत्ति कर 31 मार्च 2020 तक बकाया है और जिन्हें चालू आर्थिक वर्ष 31 दिसंबर तक संपत्ति कर भरना है, उनके लिए योजना लागू होगी। अभय योजना की अवधि 15 दिसंबर 2020 से 15 फरवरी 2021 तक रहेगी। महाराष्ट्र महानगरपालिका अधिनियम के प्रावधान अनुसार आयुक्त ने अपने अधिकारों का इस्तेमाल करते हुए अभय योजना लागू करने का निर्णय लिया है। योजना अंतर्गत 31 मार्च 2020 तक बकाया कर और जो करदाता चालू आर्थिक वर्ष 31 दिसंबर 2020 तक संपत्ति का भुगतान नहीं कर सके, ऐसे लोग योजना का लाभ ले सकेंगे। गौरतलब है कि कोविड के कारण मार्च में लॉकडाउन लगाया गया। लॉकडाउन में अनेक लोगों के काम धंधे बंद रहे। इसका सीधा असर आर्थिक परिस्थिति पर हुआ। जनप्रतिनिधियों ने बकाया संपत्ति कर की रकम से शास्ति माफ करने की मांग की थी। पूर्व आयुक्त तुकाराम मुंडे के कार्यकाल में इसके लिए आंदोलन भी किया गया था। मुंडे ने इसे अमान्य कर दिया था। राधाकृष्ण बी ने इसे लागू किया।
नागपूर महानगरपालिकेच्या माध्यमातून नागपूर शहरातील सर्व नागरिकांकरिता कराच्या संदर्भात म्हणजे प्रॉपर्टी टॅक्सच्या संदर्भात अभय योजना आम्ही घोषित करतो आहे. या अभय योजनेच्या माध्यमातून साधारणतः नागपूर शहरातील जे साडेसहा लाख प्रॉपर्टी ओनर्स जे आहे त्यापैकी अनेक नागरिकांना या योजनेचा लाभ मिळणार आहे ज्यांची थकबाकी आहे. आणि साधारणतः ही या योजनेचं कार्यान्वीकरण आजपासून सुरू झालं आहे. ही योजना चौदा बारा दोन हजार वीसपासून लागू होऊन या योजनेअंतर्गत ऐंशी टक्के जी शास्ती आहे ज्याचे अधिकार मान्य आयुक्तांना आहे मान्य आयुक्तांनी त्यांच्या अधिकारात ह्या योजनेला मंजुरी प्रदान केलेली आहे आणि या माध्यमातून ऐंशी टक्के शास्ती ही संपूर्णपणे माफ होणार आहे. या योजनेच्या माध्यमातून साधारणतः जी चालू आर्थिक वर्षाची मागणी आहे दोनशे पन्नास कोटी आणि थकबाकी जी आहे ती सहाशे कोटी आहे. त्यापैकी साधारणतः चाळीस कोटी रुपये थकबाकी वसूल झालेली आहे आणि पाचशे साठ कोटी रुपये हे थकबाकी महानगरपालिकेला येणे अपेक्षित आहे. या योजनेच्या माध्यमातून साधारणतः जी व्याज आहे थकीत रक्कम रक्कमेवरील ती एकशे सत्तावन्न कोटी रुपयाची आहे आणि सहा लाख पस्तीस हजार नऊशे पंच्याण्णव मालमत्तेचा जी आय एस डाटा जमा झालेला आहे. त्यामुळे या योजनेचा लाभ मोठ्या प्रमाणात नागपूर शहरातील नागरिकांना होईल.
अभय योजना अंतर्गत बकाया मूल रकम 100 प्रतिशत भरने पर बकाया रकम पर प्रति माह दो प्रतिशत वसूल आने वाला दंड और नियम 50 अंतर्गत जब्ती अधिपत्र बजावनी शुल्क अथवा वसूली का खर्च नियमानुसार कुछ प्रमाण में माफ किया जाएगा। 31 मार्च 2020 तक बकाया संपत्ति कर सहित चालू आर्थिक वर्ष के संपत्ति कर का भी भुगतान करते हैं तो ब्याज की रकम पर 80 प्रतिशत छूट दी जाएगी। यह रकम 15 दिसंबर 2020 से 14 जनवरी 2021 की रात 8 बजे तक भुगतान करने पर ही सुविधा मिलेगी। 15 जनवरी 2021 से 14 फरवरी 2021 की रात 8 बजे तक 31 दिसंबर 2020 तक की बकाया संपत्ति कर की रकम जमा करने पर शास्ति पर 50 प्रतिशत की छूट मिलेगी। योजना अंतर्गत महाराष्ट्र महानगर पालिका अधिनियम के तहत शस्ती अथवा नियम 50 अन्वय जब्ती अधिपत्र बजावनी शुल्क या वसूल खर्च पूर्णतः अथवा अंशतः पर उल्लेखित मर्यादा अनुसार विज्ञापन शुल्क छोड़कर माफ किया जाएगा। योजना अवधि के पहले या बाद में रकम भरने वालों को योजना का लाभ नहीं मिलेगा। योजना के पहले रकम भरने वाले रकम वापसी के लिए योजना अंतर्गत मांग अथवा दावा नहीं कर सकेंगे। जिस अवधि के लिए छूट का लाभ लेना है उस अवधि में कोई भी लंबित अपील, पुनर्निरीक्षण के लिए आवेदन, संदर्भ आवेदन, न्यायालय में दाखिल दावा अथवा रिट याचिका लंबित होने पर उसे दिन शर्त वापस लेने वालों को ही योजना का लाभ मिलेगा। अभय योजना का लाभ मिलने के बाद अपील, पुनरीक्षण आवेदन, संदर्भ आवेदन, न्यायालय में दावा अथवा रिट याचिका दाखिल करने या भविष्य में बकाया मिलने पर अभय योजना अंतर्गत संबंधित अवधि के लिए दी जाने वाली छूट मनपा द्वारा वापस ली जाएगी। पत्रकार परिषद में स्थायी समिति अध्यक्ष और जल विभाग सभापति पिंटू झलके ने पानी बिल को लेकर भी बड़ी घोषणा की है। झलके ने बताया कि घर टैक्स के साथ ही पानी बिल को लेकर भी अगले महीने से अभय योजना चलाई जाएगी।
नगरपालिकेच्या जलप्रदाय विभागाच्या वतीनं सुद्धा एक अभय योजना म्हणजे वन टाईम सेटलमेंट स्कीम आज आम्ही घोषित करतो आहे. या योजनेच्या माध्यमातून एकवीस डिसेंबरपासून म्हणजे येत्या सोमवारपासून ही योजना कार्यान्वित होईल आणि या योजनेच्या माध्यमातून जे नागरिकांचे थकीत बिलं आहे ज्याच्यावर शास्ती लागलेली आहे किंवा डी पी सी ज्याला आपण म्हणतो डिले पेमेंट चार्जेस, तर या सर्व डिले पेमेंट चार्जेसला शंभर टक्के आम्ही सूट देतो आहे. शंभर टक्के डी पी सी माफ होणार आहे. या योजनेचा कार्यकाळ हा केवळ एक महिन्याचा आहे. एकवीस तारखेपासून ही योजना बावीस जानेवारीपर्यंत राहील आणि त्यानंतर जे लोक या योजनेचा लाभ घेण्यापासून वंचित राहील त्या लोकांना त्याचा लाभ घेण्याकरिता पुढचा महिना जो आहे म्हणजे बावीस जानेवारी ते बावीस फेब्रुवारी या दरम्यानच्या कालावधीमध्ये सत्तर टक्के डी पी सी म्हणजे सत्तर टक्के शास्ती माफ होईल. महानगरपालिकेच्या जलप्रदाय विभागाचे एकूण तीन लाख बहात्तर हजार कनेक्शन आहे. त्यापैकी या व्यतिरिक्त साधारणतः शहरात पन्नास एक हजार इल्लिगल कनेक्शन आहे असा आमचा आमची प्राथमिक माहिती आहे. आणि या इल्लिगल कनेक्शनला कापण्याचा मोठ्या प्रमाणात अभियान सुरू आहे. प्रशासन आणि पदाधिकारी मिळून जलप्रदाय विभागाचं उत्पन्न कसं वाढेल याकरिता आम्ही सर्व प्रयत्न करतो आहे. निश्चितच हेही उत्पन्न मोठ्या प्रमाणात येईल अशी मला अपेक्षा आहे.
पत्रकारों से चर्चा करते हुए झलके ने बताया कि शहर में कुल पचास हजार अवैध नल कनेक्शन है, जिसे नियमित करने का काम चल रहा है।